तो यहाँ पर हमें एक table दी गई है, जिसमें हमें दिया गया है space flights and days in flight, तो जो यह information दी गई है हमको, इसके लिए हमें bar graph draw करना है, तो देखें, यहाँ पर मैंने draw कर ली है, horizontal axis और vertical axis, horizontal axis के along मैंने write किया है space flight, और vertical axis के along मैंने write किया है days in flight, तो मैंने यहाँ पर सभी में 11 का gap लिए तो मैं देखता हूँ Apollo 8 के लिए है यहाँ पर 6 तो यहाँ पर देखेंगे Apollo 8 के लिए 6 है तो मैं इसके लिए यहाँ खीज़ दूगा तो line draw कर लेते हैं यहाँ पर एक यहाँ हो जाएगी और एक यहाँ पर यहाँ हो जाएगी ठीक है इसको close कर देंगे तो यह एक rectangular bar बनेगी किसके लिए Apollo 8 के लिए तो write करते हैं यहाँ पर Apollo 8 इसके बाद Apollo 9 के लिए यहाँ पर है 10 तो उतना ही gap देंगे ठीक है न वन बॉक्स का जितना यहाँ पर हमने लिया है उतना यहाँ पर लेंगे तो Apollo 9 के लिए यहाँ पर 10 तो 10 का है यहाँ पर यह रहा ठीक है तो line कीश लेते हैं इसके लिए एक line यह खीश है हमने और फिर मैं दूसरी line कीशता हूँ यहाँ तो यह दूसरी line है अब क्या करते हैं इसको close कर देत है तो यह दूसरा rectangular bar बन जाएगा हमारा इसमें राइट करता हूं मैं Apollo 9 Apollo 9 इसके बाद Apollo 10 8 तो 8 कहां पर है यहां पर यह 8 के लिए हो ठीक है तो इसके लिए मैं line खीच लेता हूं जिससे कि मैं rectangular bar बना सकूं यहां पर तो यह one one line यह second line इसके लिए अब यहां पर इसको close कर देता है जिससे कि rectangular bar बन सके तो यहां पर मैं write करता हूं Apollo 10 ठीक है फिर यहां पर Apollo 11 के लिए भी 8 यह है तो सेम यहां पर हम 8 पर टिक करेंगे और यहां पर पूरी line खीचेंगे 8 के लिए ठीक है तो एक यह line एक यहां पर यह line close करा देंगे जिससे कि rectangular bar बन सके यहां पर लिखेंगे Apollo 11 Apollo 12 देखते हैं यहां पर यह है 10 तो 10 यहां पर इतना ही gap देखें यह यहां पर 10 तो यहां पर line खीच लेते हैं दो एक तो यह अईसकेस लिए का यहां टरन नहीं मेorकागे मोंको अधर्वामेश्वार्ट फिवार्ट्वार्गा मरस्से सहाल इंवार्ट्त करने खो यहां घर करते हैं गाल